सन अट्रासो ग्यारा में जब फ्रेंच जर्मनी पर रोल करता था इस दोरान विल और जेक दे ग्रीन ब्रदर्स के नाम से प्रसिद पैसे के बदले भूतों को हंट करना उनका पेशा है कुछ इसी काम से दोनों को एक गाउं से बुलावा मिलता है जहां कुछ समय से एक चुड़ेल उनके गाउं को हांट कर रही है वो उनके लिए चुड़ेल को भगाने के लिए तयार हो जाते पर इसके लिए वो उनसे अच्छे पैसे डिमांड करते डील पकी होने पर जब रात का समय होता है जहां चुडएल यूजूली कॉटेज में भटकते नजर आती है दोनों एक गाहँ वाले के प्रेजन्स में अपने स्पेशल सूट, एकुटमेंट और रिचुल की तैयारी में लग जाते हैं फिर तबी उन्हें किसी शक्तिशाली आत में करके एक दूसरे को खतम करने के लिए मजबूर करने लगती है पर कैसे तो उसके कंट्रोल से छूटने पर दोनों अंत में चुडएल को धूल में बदल देते हैं पर बाद में मैं पता चलता है कि दोनों भी जालसाज हैं क्यूंकि दोनों खुदी गाउं गाउं जाकर अपने और दो साती के मदद से जूटा भूत का अटैक सेट अप करके खुदी उसे बगाने के एक्टिंग करके लोगों से पैसे एटते हैं वहीं दूर किसी मैरबडें जंगलों में एक लड़की बेरीज के तलाश में गलती से अपना रास्ता भटक जाती है और सून उसे कोई साया उसका पीछा कर रहा है फिर तब ही किसी बेढ़िय की आवास से और एक जिंदा चलता पेड उसका रास्ता रोक लेता है वह किसी तरह अपनी जान बचा कर भाग पड़ती है पर मानों वहीं बेढ़िया उसके पीछे लगा होता है वो अपने गाउन पहुचने ही वाली होती है कि तब तक कोई अद्रुश ये खूखा और भेडिया उसे जंगलों में कीच लेता है वहीं इस तरह ग्रिम बदस के जाल साजी का अंता आ जाता है क्यूंकि एक इटालियन टॉर्चर और कैवेल्डी को उनके जाल साजी के बारे में पता चल जाता है और उन्हें सजा दिलाने के लिए घसीटते वे किंग डेला टॉमबे के सामने पेश करता है दोनों भी अपने सात्यों के साथ खूलते पानी में उबल कर मारे जाने वले होते हैं परंत में विल अपने जान के बदले उनके लिए कुछ भी करने के लिए किंग को मना लेता है किंग तो कोई इसे फॉलो करता है वहीं उसी दोरान दो और बच्चे उसी घने जंगल में भटक जाते हैं और फिर तभी कुछ अजीब कोई सुपरनाच्रल इवल पावर उस बच्ची को किसी गुफा के तरफ लूर करने लगता है जिसके दिवार पर उसे डरावनी और अजीब मार किवार शिरापी थे फिर भी उनकी बातों को इगनौर करके सभी उसी जंगल के सबसे भूतिया इलाके में प्रवेश करते हैं जहां जानवर भी जाने से कत्रा और जहां एंजेलीका उन्हें एक रहस्य में तैखाने से घिरा एक विशाल मिनार दिखाती है जिसे नज़्ट King Cadillac Ayne यहां City तयार करने के लिए सभी पेगन से लोगों की जान ले ली और इस राजय में Thuringian की रानी रहा करती थी जो अपने सुंदरता के लिए कई देशों में प्रसीद दी पर वही वो अपने कुरूरता के लिए बदनाम भी थी पर फिर प्लेग के बावंडर ने पूरे राज्य को निगल लिया जिसके प्रकोप से बचने के लिए क्वीन ने ये मिनार तयार किया पर इस बात से बेखबर की प्लेग हवा से भी फैलता है इसलिए धीरे धीरे उसकी सुन्दर चमडी सढने लगी वो कहा करते थे कि आज भी उसकी चीक समुद्र के पार तक सुनाई देती है एंजिलिका और बताती है कि उसके पिता पिछले विंटर में ही किसी वुल्फ के शिकार बन गए जिसके ठीक बाद जंगल ने सबसे पहले उसके दो बेहन को निगल लिया जेक को भी इन जंगलों में कुछ तो भूतिया मैस कर बैठता है और सारे रेवन अचानक से चीकने लगते हैं अब डर के मारे और वहीं कुछ ठोस ना मिलने पर सभी लोटने का तय करते हैं इस बात से अंजान के उनके घोडे को कुछ तो किया गया है और उसी राज जब सभी चैन की नीन ले रहे होते हैं वो होर्स अपने र ट्रीज उन पर हमला करते हैं कैवल्टी की एक साती को तो वो ट्रीज उसके घोडे के साथ उचाल कर फेक देते हैं और दूसरे को तो जिंदा निगल जाते हैं वहीं एंजिलेका का आमना सामने उसी जंगली भेडिये से होता है जो उसकी अनुसार उसकी पिता को गायब होन का जिम्मेदार है वो अपने पिता का बदला लेने की पूरी कोशिश करती है पर भेडिया काफी फूर्तीला निकलता है पर सबसे हराने की बात यह कि अंत में वो उस पर वार नहीं करता क्यूंकि उसके आँखे गौर से देखने के बाद मुझा रियाइज होते है कि यह उसकी पिता है याने कि ये सच है कि उसका परिवार कर्स्ट है शायद इसलिए उसके बहन को उसके पिता के गायब होने के ठीक बाद इस जंगल ने निगल लिया गाव रिटन लोटने तक जेक फिगर आउट कर लेता है कि एंजेलिका का शराप उस मिनार और उस कुईन से पेगन के लोगों पर अत्याचार किया करती थी उनसे इटरनल लाइफ का मंत्र हासिल करने के लिए इसलिए उसके अनुसार शायद अब भी वो कुईन उस मिनार पर जिंदा है और वो अब भी एंजेलिका के खोई बेहनों को खोज निकाल सकते हैं क्यूंकि उसे एंजेलिक से सीधे कुवे में डूब कर अपनी जान दे देता है क्यूरियोसिटी में जब शैशा उसे पानी से निकालती है तो वो अचानक में जिंदा हो जाता है और फड़ पड़ाते हुए उस पर कीचर फेकने लगता है जो आक्चुली में कोई काला मंत्र निकलता है क्यूंकि उस से उसकी आँखे और जुबान बाहर निकला जाती है इतना कमने कि अब कोई फेसलिस कीचर से बना जिंजब्रेट मॉंस्टर कुवे से निकल कर शाशा की आँखे और जुबान खुद पर चड़ा कर बेचारी शाशा के पीछे पड़ जाता है गाउवाले उसे धेर करने की क उचाई पर पहुचने पर वो नोटीज करता है कि ये मिनार एक्जाट क्लॉक पैटन में बारा तैखाने से गीरा है अब कैसे तो मिनार में एंटर करने पर उसे वो पूरी जगा खंडर ब्लड मून की नकाशी और मंतर की किताब भी मिलती है पर सबसे जरूरी कि उसका मानन सही निकलता है क्योंकि उसे बूरी कुइन जिंदा पड़ी नजर आती है वहीं शाशा कुए से मिनार के तलाप से निकल आती है इस से पहले कि वेल उसे बचाए वो ही हंट्समें शाशा को किसी तेखाने में लेटा कर उसे किसी रिंग के मंतर में कैद कर देता है तेखाना सब जवान नजर आता है पर वो कैसे तो उसके चंगुल से छूट कर सीधे मिनार से ऊच जाता है और वो सीधे हंट्समें पर गिरता है दोनों तुरण शाशा को लेकर गाउं भाग पड़ते हैं पर शाशा शायद अब भी क्वीन के स्पेल में ट्रैप्ट है इतना कमने कि उसे देखकर एक बुज़र अजीब अजीब पहली में बड़ बड़ाने लगती है जिससे फाइनली जेक कुछ अमकता है कि कुईन इटर्नल लाइफ मंतर के कारण अब भी जिन्दा तो है पर इससे उसकी जवानी बरकरार नहीं रही वहीं वो मंतर की किताब बारा तैखान और वो ब्लड मून की नकाशी यही साइन है कि यह गाओं पानी के जरीए कुईन के स्पेल से श्रापी थै जो एकलिप्स के दिन बारा यूद के जवानी को भेट चड़ा कर वो एटर्नल यूद भी पाने के कोशिश में है और शैशा उसकी बारावी बलिदान होने वाली थ परन्त में एक जलते पेड़ के कारण दोनों बढ़ जाते हैं और अब वो ही भेडिया एंजिलिका को घेर लेता है पर अब वो भेडिया उसी हंट्समैन में बदल कर वो सच में एंजिलिका के पिता निकलते हैं जहां अब रिवील होता है कि कैसे पिछले विंटर के दोरान जब वो भेंकर थंड के कारण मरने वाले थे तो क्वीन उन्हें सिड्यूस करकि किसी मंत्र से उन्हें अपना गुलाम बना दिया यूद पाने के मंत्र को उसके लिए कंप्लीट करने के लिए वो अब भी क्वीन के वश में वो एंजिलिका कर वार करने बढ़ते हैं पर एन देर बाद एंजिलिका भी शाशा के तरह मिनार के करिब के तालाब से नजर आती है हंट्समेन उसे भी तैखाने में कैद करके उसका खून क्वीन को चड़ाने बढ़ता है वहीं क्वीन को महसूस हो जाता है कि जंगल को आग लगा दी गई है इसलिए वो अपने एक ही फू को रोकने की सोचे भी कींग कैवल्डी के साथ उन्हें मारने बढ़ता है पर अपने कींग के बेवकूफी के सामने कैवल्डी अपना साइड बदल देता है जिसके सजा के तौर पर वो उसे वहीं शूट कर देता है आंत में दोनों का कींग और उसके एक नोकर में लंबी ल की यूथ return lot आती है दोनों फिर भी queen को खतम करने की कोशिश करते हैं पर वो दोनों को भी एक दूसरे को खतम करने के मंतर में बांद देती है अब कभी भी eclipse खतम हो जाएगा जिसके कारण सभी मंतर में कैद मारे जाएंगे वहीं वो queen के शक्तिशाली मंतर में कैद उन्हें realize हो के queen भी will को अपना नया गुलाम बनाने का तरह करती है इसलिए वो मंतर huntsman से निकाल कर will पर cast कर देती है जिससे will में जान आ जाती है पर आव huntsman से जान निकलने लगती है क्यूंकि उस दरा उनके मरते वक queen ने spell cast करके उसे जिन्दा रखा था luckily जे queen के कमजोरी mirror का समझ जात वो कैसे तो हिम्मत करके बदले के आग में mirror लेकर कूद जाते हैं जिसके पीछे will भी अप queen के control में उसे रोकने की कोशिश में कूद जाता है पर will उसे रोक नहीं पाता और mirror के तूटते ही queen और उसका मिनार मिट्टी में बदल जाता है पर spell अब भी तूटा नहीं होता फिर तबी कैवल्डी को अपने बच्पन के fairy tale से याद आता है कि true love के kiss से spell को तोड़ा जा सकता है जो actually में काम कर जाता है जब जेक अपने true love angelica और angelica अपने true love will को किस करती है और अरंत में सभी बच्ची भी बच जाती है और गाउं भी queen के शराप और निर्दे king के कैट से आजा जाते नजर आता है याने के शायद कुई नब भी resurrect हो सकती है सिंस उसके पास eternal life की शक्ती थी और ये वीडियो यहीं end हो जाती है प्लीज वीडियो पसंद आए तो like कुछ feedback से सवाल हो तो comment channel को support करना चाहते हो तो subscribe या सच में आपको मेरी मेनत पसंद आ गई ही तो आप अगले explanation पर तब तक लिए धनिवाद दोस्तों